दोस्तों आज की इस वीडियो में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी देने वाला हूँ फ़ोनपे के बारे में। जैसे मान लीजिए आपको कहीं पे पेमेंट करना है, जैसे मान लीजिए आप टिकट बुक कर रहे हैं तो वहाँ पे credit card, debit card, PhonePe wallet या फिर पेटीएम वैलेट या फिर phonepe upi, यानी बहुत सारे ऑप्शन होते हैं। अगर आप वहाँ पे मान लीजिए phonepe upi id select करते हैं तो वहाँ पे आपको फ़ोनपे का upi id डालना पड़ेगा। उसके बाद आपके फ़ोनपे पे एक रिक्वेस्ट आएगा जिसे आप अप्रूव करके पेमेंट कर सकते हैं। बट उस केस में हमें पता नहीं होता कि हमारा upi id क्या है फ़ोनपे का। तो आज यही बताने वाला हूँ। या फिर जैसे मान लीजिए आपको पैसे रिसीव करना है, किसी से पैसे लेना है, तो वो पूछता है कि भाई अपना upi id बताओ, नंबर नहीं, नंबर की बात नहीं कर रहा हूँ, आप अपना फ़ोनपे का upi id बताओ, तब मैं आपको पैसे उस upi id पे भेज दूंगा। तब आप कंफ्यूज हो जाते हैं कि हमारा upi id क्या है। तो आज की इस वीडियो में यही बताऊंगा कि किस तरीके से आप अपने फ़ोनपे के upi id को चेक कर सकते हैं। तो चलिए जान लेते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोनपे को ओपन करना होगा। फ़ोनपे को जैसे ही ओपन करेंगे सबसे पहले तो यहाँ पे आपको शो होगा, ये देख सकते हैं माई upi id, और यहाँ पे आपको आपका upi id show होगा। बट बहुत से केस में बहुत से लोगों के यहाँ पे फ़ोनपे में यहाँ पे नहीं शो होता है, तब वो कैसे चेक करेंगे, तो चलिए उसको भी बताता हूँ। इसके लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे क्लिक करना है। ये देख सकते हैं यहाँ पे आपका लोगो होगा, आपने अगर फ़ोनपे पे फोटो लगा रखा तो यहाँ पे फोटो शो होगा, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। तो चलिए मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ। यहाँ पे जैसे ही क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे बहुत से ऑप्शन मिलेंगे, बट यहाँ पे एक क्यूआर कोड का ऑप्शन है, देख सकते हैं व्यू your QR code, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। तो चलिए मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ। जैसे ही मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा, यहाँ पे देख सकते हैं एक क्यूआर कोड यहाँ पे शो हो रहा है। आप इसको भी शेयर कर सकते हैं, इसको भी स्कैन करके कोई भी आपको पैसे भेज सकता है। बट उसके नीचे upi id यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ है, ये रहा मेरा upi id। आप चाहे तो इसे मैनेज भी कर सकते हैं, यानी अपने हिसाब से क्रिएट भी कर सकते हैं। तो यही है दोस्तों upi id, इसे ही आप शेयर कर सकते हैं। उसके बाद आप उसमें पैसे मंगा सकते हैं या फिर पैसे डेबिट भी कर सकते हैं, यानी किसी को दे भी सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। अभी के लिए इतना ही, thank you for watching.